राम राम भाइयों, स्वागत करता हूँ बैंक निफ्टी लाइव ट्रेड की एक और नई वीडियो में। समय हो रहा है नौ बज के चौदह मिनट। कल की पोजीशन जो बीटीएसटी में थी, लॉस में लेके गया था, बारह हज़ार की सेटलमेंट हुआ फिर ये, ठीक है। और मज़ा आ गया भाई साहब, तीन साढ़े तीन सौ पॉइंट यहाँ पर गैप अप हो रही, तो इसका मतलब ये है कि अपना ये जो कॉल है प्रॉफिट में आ गया तीन सौ अस्सी से, ये सीधा प्रॉफिट तीन दो सौ अस्सी से तीन सौ के ऊपर ओपन होगा, मुझे ऐसा लग रहा है, ऐसा लग रहा है अब। तो देखते हैं कहाँ पे ओपन ये होता है, थोड़ा वेट करेंगे क्या सिनारियो अपना आज का बनता है। लाइव ट्रेड यहाँ पे रिकॉर्ड मैं कर रहा हूँ, जो जो बिल्कुल रहेगा लाइव रहेगा, ठीक है। तो नौ चौ नौ पंद्रह हो गए, टू सेवेंटी, अरे यार कॉस्ट टू कॉस्ट आया ये तो, तो कोई बात नहीं, वेट करेंगे, छियालीस हज़ार छः सौ निकलेगी, प्रॉफिट में आएगा ये ट्रेड, आराम से इसको निकालेंगे थोड़ा वेट करके, ठीक है। ये पंद्रह क्वान्टिटी ये भी कल की है। अभी फ्रेश ट्रेड लेने का समय है, पाँच दस मिनट बाद फ्रेश ट्रेड यहाँ पे लेंगे अपन। बढ़िया सेटअप बनाया आज। और देखो एच एल सी सेटअप नहीं बना आज, ठीक है। देखो क्या होता है, हाई लो क्लोज, जो लाइनें होती है ना एच एल सी सेटअप की, हाई लो क्लोज, उसके अंदर अगर गैप अप या गैप डाउन हो रहा है तब ठीक रहता है। लेकिन मान लो हाई लो क्लोज के भारी निकल जाए, मान लो सेटअप के भारी अगर ऑलराइट, तो यहाँ पे मैंने एक कॉल बाय कर लिया, पहले इसे ज़रा टेलीग्राम पे शेयर कर दूँ, उसके बाद मैं बताता हूँ, एक सेकंड। टेलीग्राम पे शेयर कर दिया मैंने ये ट्रेड। अब देखो सीन क्या रहने वाला है। अभी मेरी प्रॉपर, प्रॉपर पोजीशन अभी नहीं बनी भाई साहब, अभी और क्वांटिटी ऐड करूँगा मैं, नीचे आने दो थोड़ा और, और क्वांटिटी उठाऊंगा। आठ हज़ार का प्रॉफिट यहाँ पे चल रहा है, मैं नहीं निकलूँगा, होल्ड करूँगा मैं तो, बड़ा टारगेट लेके जाऊँगा, बड़ा मूवमेंट दे रहा। अरे यार जब खुल के चार्ट कह रहा है कि भैया मैं ऊपर जाऊँगा, गैप अप हुआ छः सौ छियालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर सस्टेन कर रहा है, बैंक निफ्टी खुद बोल रहा है कि भैया मैं तो ऊपर जाऊंगा, छियालीस हज़ार छः सौ के शॉर्ट कवरिंग होगी वहाँ से, शुद्ध कह रहा है वो, फिर भी लोग छोटे छोटे प्रॉफिट लेके निकल जाते हैं। तो कहीं ना कहीं ट्रेडिंग साइकोलॉजी में ही दिक्कत है लोगों के फिर। तो आराम से यहाँ पे अपन प्रॉपर यहाँ पे अपना क्वांटिटी पूरा बनाएंगे, उसके बाद लॉजिक समझेंगे। आज की वीडियो में लॉजिक भी बताऊंगा प्रॉपर तरीके से, एसएल का गेम भी समझा दूंगा मैं, टारगेट वगैरह क्या है वो भी देखेंगे। आठ हज़ार नौ हज़ार चलने दो, मैं ग्रीड में नहीं आऊँगा भाई, मैं नहीं निकलूँगा अभी, क्लियर कट बात है ये मेरी। तो वेट करते हैं और, और ट्रेड यहाँ पे अपन ऐड करते हैं, उसके बाद अपन समझेंगे कि क्या सीन आज का है, ठीक है।
ऑल राइट, तो यहाँ पे पंद्रह हज़ार का लॉस चल रहा है। एक बार फाइनल पोजीशन ज़रा मेरी देख लो आप लोग, ठीक है।
दो सौ दस क्वान्टिटी है टू एट्टी फोर पे नौ हज़ार का लॉस। एक सौ बीस क्वान्टिटी है तीन सौ तीन पे बाय की है इसे चौदह सौ पंद्रह सौ का लॉस। डेढ़ सौ क्वान्टिटी दो सौ अस्सी की बाइंग है मेरी, ये कल की होल्डिंग है, ये प्रॉफिट में आई थी। तो ये चल रहा है चार पाँच हज़ार के लॉस में। पंद्रह क्वांटिटी है ये, इसको छोड़ो। पचास क्वांटिटी निफ्टी की ले ली मैंने, एक लॉट एक सौ पच्चीस पे बाय किया, एक सौ इकतीस चल रहा है। टारगेट सुन लो, थ्री एट्टी फोर की बाइंग है, टारगेट है दो चार सौ छत्तीस रुपये। तीन सौ तीन की बाइंग है, टारगेट है तीन सौ पचहत्तर, आज का हाई इसका। दो सौ अस्सी की बाइंग है, इसका टारगेट अब मैंने लगा दिया तीन सौ तीस और इसको छोड़ के इसका लगा दिया वन सेवेंटी फाइव, ठीक है। ये लगा दिए मैंने टारगेट वन सेवेंटी फाइव, तीन सौ तीस, तीन सौ पचहत्तर, चार सौ छत्तीस। ये कुछ ऑर्डर और दो हज़ार रुपये।
ये दो हज़ार रुपये अपन ने पहले ही बुक यहाँ पे कर लिए थे, स्कैल्पिंग कर ली थी छोटी सी, पंद्रह बीस पॉइंट के लिए स्कैल्पिंग कर ली थी मैंने, ठीक है। तो अब क्या करना है, आराम से बैठना है तरीके से, आराम से ग्यारह पंद्रह तक, ग्यारह पंद्रह तक, ग्यारह पैंतालीस तक वेट करना है, प्रॉफिट में यहाँ पे ये आ जाएगी। अब लॉजिक का सीन समझ लो आप थोड़ा सा।
ऑल राइट, तो ग्यारह पंद्रह यहाँ पे हो गए हैं। देखो अब मैं आपको प्रॉपर तरीके से एक लॉजिक समझाऊं। सीन क्या है, छियालीस हज़ार पाँच सौ का है सपोर्ट, ठीक है, हाई सपोर्ट नहीं, नॉर्मल सपोर्ट है। और वहाँ पे कम से कम बैठे हैं बीस लाख सत्ताईस हज़ार पुट राइटर, पहला पहली चीज़। उसके कंपटीशन में बैठे हैं मात्र चौदह लाख चौदह लाख बारह हज़ार कॉल राइटर, दूसरी चीज़। अब सब लोग कह रहे हैं गैप फेल होगा, गैप फेल होगा, भाई फर्स्ट हाफ में नहीं होने वाला गैप फेल। गैप फेल कैसे होता है मैं बताता हूँ। अब मान लो कि यहाँ से मार्केट अपनी निकल जाए कम से कम कितना, तीन चार सौ पॉइंट और ऊपर निकल जाए, उसके बाद छियालीस हज़ार पाँच सौ तोड़े तब एक मूवमेंट मिलेगा अपन को। लॉजिक समझ रहे हो, मतलब क्या बोलना चाह रहा हूँ मैं। ऊपर अगर गया तीन चार सौ पॉइंट तो सबसे पहला पॉइंट तो ये कि प्रॉफिट बुकिंग आएगी, दूसरा पॉइंट ये कि प्रॉफिट बुकिंग के साथ सेलिंग भी आएगी, डबल डबल गेम होगा वहाँ से, तब फॉल होगी मार्केट। अब यहाँ से छियालीस हज़ार पाँच सौ ऊपर की साइड से तोड़ा, यहाँ पे तो नए नए बायर आएंगे ना, तो मार्केट को ऊपर ले जाएंगे। इस तरीके से दिमाग लगा कि लॉजिक के साथ अपन को गेम बनाना पड़ता है। बाकी मैं कोशिश ये करता हूँ कि हर वीडियो में कुछ ना कुछ यहाँ पे समझा दूँ। ग्यारह सोलह होगा, यहाँ पे टारगेट मेरे लगे ही हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब सब लोग कह रहे हैं फॉल फॉल फॉल, ऐसे नहीं होता भाई साहब। रेड कैंडल देख के सेल कर देते हैं, ग्रीन कैंडल देख के बाय कर लेते हैं, नहीं चलेगा गेम, बिल्कुल नहीं चलेगा, बिल्कुल साइकोलॉजी गड़बड़ है। पूरा गेम प्रैक्टिस का है, प्रैक्टिस प्रैक्टिस के ही वजह से मैं देखो रेड कैंडल बन रही, लॉस भी ये बीस हज़ार तक ये मेरा चला गया था, फिर भी स्टिल मैं बैठा हूँ और क्वान्टिटी ऐड कर रहा हूँ मैं। तो कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस भी बोलता है कि कितने साल मार्केट में हो गए, तीन साल मार्केट में हो गया भाई साहब। मुझे ऐसे ही थोड़ी ना कि मैं कुछ भी ले रहा हूँ। ये स्कैल्पिंग कर ली थी, निफ्टी आ गया अपना प्रॉफिट में, वन सेवेंटी फाइव का टारगेट है इसका, मैंने आपको बताया था पचास पॉइंट लगभग इसमें है, हाई से वन सेवेंटी फोर का इसमें डन टारगेट हिट हो गया ये वाला, ठीक है।
टारगेट ये निकल गया। आपको I hope आपको समझ आ रहा है, सिंपल तरीके से मैं समझा रहा हूँ कि छियालीस हज़ार पाँच सौ का लेवल इसने निकाला, टारगेट छियालीस हज़ार छः सौ अस्सी, वो भी निकाला टारगेट छियालीस हज़ार सात सौ तीस का। गेम है, यही तो गेम है। अब मार्केट मान लो तीन चार सौ पॉइंट ऊपर चली जाए, फिर वहाँ से क्या है प्रॉफिट बुकिंग होगी, दूसरी वहाँ से नए सेलर भी आ जाएंगे, तब मार्केट एकदम फॉल होगा। ऐसे गेम बनता है। अभी से फॉल गैप फिल नहीं करने वाला, अभी तो बैठो आराम से प्रॉफिट देखो बस, प्रॉफिट कहाँ तक गेम बनाता है। और चार्ट में घुस जाया करो भाई, कल का चार्ट देखा करो, घुस जाया करो, एक खबर का चार्ट देखो, मंथली चार्ट देखो, वीकली चार्ट देखो कि क्या बोल रहा है। चार्ट देखा नहीं, पाँच मिनट का चार्ट देख लिया, हरी और लाल कैंडल देख ली, लाल कैंडल देख ली तो टेलीग्राम पे पता नहीं कौन कोई पेंटिंग शेयर कर देता है अपनी कि यहाँ से यहाँ तक का टारगेट मिलेगा। कोई बोलता है कि सौ पॉइंट तीन सौ पॉइंट कैप्चर हो जाते हैं इस मूवमेंट में। अरे भाई तुम करो तो, करो तो तुम पॉइंट कैप्चर करो तो तब तो मैं जानूँ तुम्हें। प्रॉपर एक ही सेटअप पे काम करो, कोई दिक्कत नहीं। एक ही अपनी स्ट्रेटजी बनाओ, क्वांटिटी मैनेजमेंट बनाओ तरीके से। देखो रेड कैंडल यहाँ पे बन रही, मैं और यहाँ पे बाय करते जा रहा हूँ। फाइनल पोजीशन ये मेरी बन गई। हालांकि अब तो प्रॉफिट देखो टारगेट हिट होंगे बस लगातार अब तो, ठीक है। आराम से बैठना है, बड़ा टारगेट लेके जाएंगे भाई। बीस पच्चीस हज़ार का मैं लॉस देख सकता हूँ तो बीस पच्चीस हज़ार का ही प्रॉफिट लूँगा। ऐसा नहीं है कि मैंने पच्चीस तीस हज़ार का लॉस देख लिया, प्रॉफिट लेके जा रहा हूँ पाँच हज़ार, क्या मतलब। उस दिन साठ हज़ार का लॉस देखा था, प्रॉफिट लेके जा रहा हूँ छः हज़ार, कोई मतलब नहीं। साठ हज़ार का लॉस देखा था, सत्तर हज़ार प्रॉफिट लेके गया। बीस हज़ार का लॉस देखा आज तो कम से कम बीस पच्चीस हज़ार आज भी लेके जाऊँगा। I hope आपको चीज़ें समझ में आ, आ रही हो। जितना भी हो मैं सिंपल तरीके से यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ चीज़ों को। और ट्रेड लेने का लॉजिक मैंने बता ही दिया कि छियालीस हज़ार छियालीस हज़ार पाँच सौ पर सपोर्ट है, पहला चीज़। दूसरा चीज़ नीचे से तोड़ रहा है तो ऊपर के साइड कल का जो मूवमेंट रिमेनिंग था, नए नए बायर आए हैं, मार्केट को पुश करेंगे, अभी ऊपर के साइड खींचेंगे, फॉल आएगा जब तीन चार सौ पॉइंट ऊपर चली जाए, उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग आएगी, तब एक प्रॉफिट बुकिंग आएगी तो रेड कैंडल बनेगी, तो अपने जो रिटेलर चूचे लोग जो हैं अपन लोग सब सेल करेंगे ऊपर से, तब मार्केट में फॉल आ सकता है। अभी कोई दिक्कत नहीं, अभी तो प्रॉफिट देखो आप तीन हज़ार प्रॉफिट यहाँ पे हो गया, बहुत बढ़िया बात है। सबके टारगेट लगे हैं, देखो छियालीस हज़ार आठ सौ की कॉल का तीन सौ पचहत्तर यहाँ पे टारगेट लगा है। अ, कितना कितना चला गया ये छः सौ कि छः सौ पचास निकाले, फिर तुम मूवमेंट देखना, छः सौ पचास, छियालीस हज़ार छः सौ पचास इंपॉर्टेंट लेवल, पाँच हज़ार का आ गया प्रॉफिट, बहुत बढ़िया बात है।
हम्म, बस यही है ना
अभी भी नहीं निकलूँगा मैं, अभी भी मैं प्रॉफिटेबल हूँ और प्रॉफिट में आ गया मैं, लेकिन अभी भी नहीं निकलूंगा भाई, क्लियर कट बात है। कई लोग डर के मारे भाग जाते हैं लॉस में, लॉस में बैठे रहेंगे। मजे की बात देखो, लॉस, लॉस बड़ा देखें कि कहाँ तक लॉस जाता है, साला बैठे रहेंगे, प्रॉफिट छोटा सा आया निकल गए। क्या है यार, क्या ट्रेड, क्या ट्रेडर बनोगे यार तुम, ऐसे ऐसे नहीं होता भाई, ऐसे नहीं होता। और एक चीज़ मैं आपको गलत फहमी दूर कर दूं कि मैं एसएल नहीं लगाता वगैरह वगैरह, भाई साहब इंडेक्स का एसएल लगाता हूँ मैं। छियालीस हज़ार पाँच सौ के आगे नीचे आ, अगर अभी आती तो मैं हाल के हाल निकल जाता। अब मेरा एस एल हो गया छियालीस हज़ार पाँच सौ नब्बे का एस एल हो गया अब मेरा, समझ रहे हो, इंडेक्स का। प्रीमियम नहीं देखना अभी दस फरवरी तक प्रीमियम देखो नहीं बेटा, कम से कम बीस तीस पॉइंट का अगर एस एल आप टेक्निकल लगाओगे हाल के हाल हिट होगा, प्रॉफिट ही नहीं निकाल पाओगे। ये अपना निफ्टी में अपन ने निकाल लिया दो हज़ार तीन सौ, बढ़िया, इसमें पचास पॉइंट अपने कैप्चर हुए थे। बैंक निफ्टी में ये इसमें कितना, इसमें बीस इक्कीस पॉइंट अपने कैप्चर हो गए, चार हज़ार का प्रॉफिट तो अपन बना के बैठे हैं। स्कैल्पिंग, स्कैल्पिंग कर लो, प्रॉफिट बना लो, दिमाग लगाओ यार। ये छियालीस हज़ार छः सौ पचास नहीं निकाल रही, बस दिक्कत की बात ही है। एक बार छियालीस हज़ार पचास निकाले फिर जो फूटेगी ना, क्योंकि छियालीस हज़ार पचास निकाली तो छियालीस हज़ार सात सौ निकालेगी, छियालीस हज़ार सात सौ अगर निकाली तो शॉर्ट कवरिंग होगी। शॉर्ट कवरिंग मतलब जो एस एल लगा के बैठे हैं ना ये लोग, देखो मैं क्या बताऊँ, फ्यूचर में एस एल लगाती हैं दो जीरो वाले, समझ रहे हो कैसे, छियालीस हज़ार पाँच सौ का, छियालीस हज़ार छः सौ का, छियालीस हज़ार सात सौ का एस एल लगा के बैठे रहते हैं ये लोग। तो एस एल वो तब तक नहीं निकालते जब तक अब जैसे छियालीस हज़ार छः सौ पे एस एल लगाया है उनने, मतलब माइंड में रखते हैं, तो वो लोग अभी नहीं निकलेंगे, वो लोग तब निकलेंगे जब छियालीस हज़ार सात सौ टच कर जाए, फिर उनको डर लगेगा कि भैया आप निकल लो, फिर एकदम भागते हैं, फिर एकदम मुँह आता है ऊपर के साइड। ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपको चीज़ें ये सीखनी पड़ेंगी। और एक चीज़ और बताई थी कि तीन जीरो वाला वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट होता है और रेजिस्टेंस होता है, तीन जीरो वाला। दो जीरो वाला टेम्परेरी होता है, टूटता रहता है, ये ऊपर नीचे होता रहता है, ठीक है। तो फ्यूचर के जितने भी जो कॉन्ट्रैक्ट है ना वो छियालीस हज़ार छः सौ पे बैठे हैं अभी ऐसा लगा के, अभी इन लोगों ने निकाला नहीं, अभी ये लोग निकालेंगे और नए बायर आएंगे, फिर यहाँ पे बूम देखना कि कितने तगड़े तरीके का यहाँ पे बूम आता है। टेलीग्राम पे मैंने आज का जो पहला ट्रेड था वो तो मैं डा, डाल दिया होगा, जिस लोगों ने भी अभी लिया होगा तो अभी भी वो लॉस में होंगे फ़िलहाल तो, क्योंकि छियालीस सात सौ का ही डाला था मैंने शायद, तो वो तो लॉस में होंगे। प्रॉफिट में भी आए वो, अगर वो निकल गए होंगे तो अच्छी बात है, लेकिन मैं नहीं निकला भाई। टेलीग्राम पे मैंने अपडेट तो कर दिया था कि बीस बीस पॉइंट स्कैल्पिंग कर लो या निकल जाओ अपनी तरफ से देखो, तो अपनी तरफ से अगर उनने देखा होगा तो वो निकल गए होंगे और मैं अभी तक बैठा हूँ। अगर मैं उनको बैठने के लिए बोलता तो वो अभी तक ऐसे लेके निकल जाते, क्योंकि वो इतना नहीं देख सकते ना लॉस यार, पाँच दस हज़ार लॉस में ही इधर उधर हो जाते हैं। अब शेयर मार्केट है यार, अब कैसे समझाऊं कि भैया लॉस प्रॉफिट होगा, लॉस आएगा प्रॉफिट भी आएगा, कैलकुलेशन के हिसाब से चलो, सेटअप के हिसाब से चलो, तब कोई डरने वाली बात नहीं है। अब तो आराम से यहाँ पे शो देखो कि क्या शो यहाँ पे होने वाला है भाई साहब।
बस ये है कि छियालीस हज़ार।
छः सौ पचास का एक इम्पोर्टेंट लेवल है, अब तो वो निकालना चाहिए। सात हज़ार आ गया प्रॉफिट, सात आठ हज़ार आ गया। अच्छा एक चीज़ और बताऊं कि एक दो कमेंट आए थे कि भाई मोबाइल में ही प्रॉफिट लॉस देख के ही ट्रेडिंग करता है क्या, चार्ट नहीं दिखता। भाई साहब लैपटॉप और टैबलेट सामने खुले रहते हैं, मोबाइल में स्क्रीन रिकॉर्डिंग चलती है और बोलता रहता हूँ बस, ताकि बाद में एडिट करने में अलग से वॉइस ना लगानी पड़े। लाइव ट्रेडिंग में जो होता है, जो एक्सपीरियंस होता है, जो फील निकलता है, वही मैं यहाँ पे बोलता रहता हूँ, जो ये रिकॉर्ड हो जाती है। बस मैं इसको क्या लंबी वीडियो हो जाती है तो कट लगा देता हूँ बीच बीच में बस।
और कुछ नहीं करता, प्रॉफिट में आ गई पोजीशन, बहुत बढ़िया बात है। आठ हज़ार प्रॉफिट, अभी भी नहीं निकलूँगा मैं। अगर आप लोग ये सोच रहे हो कि अभी भी निकल जाऊँगा मैं, अभी भी नहीं निकलना, मेरा टारगेट कुछ और है भाई साहब। टारगेट मैंने बीस पच्चीस हज़ार का लॉस देखा, बीस पच्चीस हज़ार का प्रॉफिट लेके ही निकलूँगा मैं। क्लियर कट बात है भाई साहब ये तो। <clears throat> ठीक है, तो मैं ये बता रहा था आपको कि चार्ट वगैरह मैं सामने देखता रहता हूँ, ओ आई चैन वगैरह सब देखता रहता हूँ मैं यहाँ पे कि क्या चल रहा है सिस्टम, न्यूज़ फ्यूज़ देख लेता हूँ बाई चांस कभी। न्यूज़ बेस पे ट्रेडिंग नहीं होती, बता रहा हूँ कि बस कभी कभी जैसे रिजल्ट वगैरह आ रहे हैं तो उन पर देख लेता हूँ। चौदह हज़ार आ गया प्रॉफिट, पंद्रह, बहुत बढ़िया बात है, भागा अठारह, बहुत अच्छी बात, अठारह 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 हज़ार अठारह हज़ार टारगेट लगे हैं, ऑटोमेटिक निकल जाएंगे। इसका छियालीस हज़ार आठ सौ, भैंचोद अभी छियालीस हज़ार छः सौ पचास निकाली भी नहीं तब इसने पंद्रह हज़ार प्रॉफिट दे दिया, गजब यार। तो मतलब यहाँ पे अब स्टॉप लॉस उनके हिट होने लगे, निकलेंगे अभी, निकलेंगे, अब निकलेंगे ये लोग। अब इतने में भी निकल जाते लोग बात, प्रॉफिट दे, इतना छोटा सा प्रॉफिट देखा निकल गए। नहीं भाई नहीं निकलना, अभी तो मैंने, अभी तो रियल एंट्री बनेगी, अभी तो रियल प्रॉफिट यहाँ से स्टार्ट होगा। ये तो नॉर्मल है भाई, इतना तो बैंक निफ्टी, उम, सोते सोते मूव दे देता है दस पंद्रह हज़ार का। भाई तुम ये देखो कि छियालीस हज़ार छः सौ पचास निकला भी नहीं तब पंद्रह हज़ार दे दिया, अब छियालीस हज़ार छः सौ पचास निकलेगा तो सोचो प्रॉफिट कहाँ बूम होगा, ये एकदम एकदम बूम होगा भाई साहब। ये बहुत बढ़िया बात है, तेरह चौदह पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है। मेरी जगह कोई और होता अभी तक ये प्रॉफिट बुक करके आराम से बैठा होता, लेकिन मैं नहीं बैठा ना, मैंने ऐसे लगाया टेक्निकली, आराम से चलने दे रहा हूँ खुलेआम। सत्रह हज़ार प्रॉफिट, बहुत बढ़िया बात। हाईएस्ट प्रॉफिट अभी अपन ने अठारह देख लिया ना, चलो देखते हैं अठारह के ऊपर निकलता है कि नहीं। ये सत्रह पाँच सौ, अठारह हज़ार, अठारह हज़ार के ऊपर, अठारह, अठारह हज़ार के ऊपर, अठारह हज़ार सात सौ उन्नीस, अब आया मज़ा, उन्नीस उन्नीस उन्नीस, अठारह हज़ार, चलने दो कार्यक्रम ऐसा ही चलने दो। तो एक ही मंत्र है भैया, एक ही मंत्र देना दे पाऊंगा, सेटअप पे काम करो बस, और कुछ है नहीं। कुछ नहीं जानती तो सपोर्ट रेजिस्टेंस पे कर लो। ओ भाई साहब एकदम बूम हुआ ये तो, बढ़िया। चौबीस अट्ठाईस टारगेट हिट, ऑलरेडी टारगेट लगी है ना, मैंने आपको बता दिया था टारगेट हिट चार सौ, ये भी हिट होगा शायद, आठ हज़ार का प्रॉफिट, ये भी हिट होगा, अट्ठाईस हज़ार तीन सौ तीस पे निकला भाई साहब ये, ये भी हिट, चलो हटाओ, तीस हज़ार प्रॉफिट। ये, ये है रियल ट्रेडिंग। ये देख रहे हो एक झटके में आ गया, छः सौ पचास निकला एक, भाई साहब छः सौ पचास, अभी तो क्या बोलूँ मैं, ये, ये होता है मूवमेंट, इसे कहते हैं ट्रेडिंग यार। प्रैक्टिस मेक परफेक्ट, बस सिंपल फंदा है, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अब तुम सोचो ये पंद्रह लॉट ये डले हैं जो, ये डले रहने दो, ठीक है।
सात सौ पचास, सात सौ अस्सी। अरे यार मैं थोड़ा सा लेट हो गया बस। चलो इकतीस हज़ार, ये पंद्रह लॉट को मैं छोड़ देता हूँ, इसको सात फरवरी के आसपास ही निकालूंगा, छोड़ दो। डन फॉर द डे, तीस हज़ार का प्रॉफिट यहाँ पे बुक देख लो। कार्यक्रम, ये कार्यक्रम है मेरा eighty four, four thirty six पे ये निकल गया। बढ़िया टारगेट, ऑल टारगेट हिट हुए। बस ये है कि थोड़ा रुकना चाहिए था यार, टेक्निकल टारगेट मैंने लगा दिए थे, टेक्निकल टारगेट अगर नहीं लगाता मैं तो एक मूव अच्छा मिलता अपन को, तीन चार मिनट में अच्छा मूव मिलता, क्योंकि सात सौ तीस निकाला ना तो अच्छा स्पाइक, स्पाइक मारा तीस चालीस पॉइंट का और ऊपर टारगेट से ऊपर। ये देखो पाँच सौ दस हो गया। चलो कोई ना, डन फॉर द डे आठ सौ, आठ सौ टच कर दिया, वो नौ सौ तक जाएगा। अब उसके बाद नौ सौ तक, नौ सौ के बाद प्रॉफिट बुकिंग आएगी, प्रॉफिट बुकिंग के बाद अगर सेलिंग आई तो फॉल आ जाएगा, वरना फॉल नहीं आ रहा आज। क्लियर कट, बहुत बढ़िया मूव मिला, भागते ही जा रहा है। अरे यार जल्दी निकल गए अपन, जल्दी निकल गए। यही तो दिक्कत होती है, टेक्निकल टारगेट लगा देता हूँ तो पॉइंट मिस हो जाती है मेरे, तीस चालीस पॉइंट अगर और मैं कैप्चर करता। लेकिन चलो कोई ना। क्या मूव देख रहे हो, डंडा कैसा सीधा ग्रीन में। चलो डन फॉर द डे, तीस इकतीस हज़ार का प्रॉफिट बुक यहाँ पे। पंद्रह लॉट इसको लेके जाता हूँ मैं बी टी एस टी में, कोई दिक्कत नहीं, डला रहेगा। सात फरवरी को निकालूंगा, एक हज़ार, एक हज़ार पाँच सौ रुपये का है बस ये, इसमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मेरी नहीं है, ठीक है। टेलीग्राम से ज्वाइन हो जाना, टेलीग्राम की लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलती है नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री राम।